नमस्कार दोस्तों, Sainik welfare में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, मेरे बहुत सारे मित्रों के कमेंट्स आ रहे थे कि PPO नहीं निकल रहा है, PPO निकालने का लिंक नहीं मिल रहा है, ये वीडियो फेक है। तो दोस्तों, इसलिए मैं आपको इस वीडियो में PPO लाइव निकाल के दिखाऊंगा दोस्तों, उसका डेमोन्स्ट्रेशन दूंगा और यह देखने के बाद आप अपना PPO खुद निकालें। दोस्तों देखिए दोस्तों, ये ब्राउज़र में गूगल खुला। अब आप यहाँ पर टाइप कीजिए पीसीडीए। उसके बाद देखिए दोस्तों, ये बहुत सारे ऑप्शन खुल गया है। आप इसमें से एक ऑप्शन चूज करिए, P C D A pension dot nic dot in. आप इस पर क्लिक करें तो देखिए दोस्तों, ये पीसीडीए इलाहाबाद की ऑफिशियल वेबसाइट खुलकर आपके सामने आ गई। अब यहाँ देखिए दोस्तों, ये लिखा है रिपोर्ट अपडेट टिल 16 फरवरी 2018। यहाँ पर आप क्लिक करें। आपने क्लिक किया, देखिए दोस्तों ये पेज खुल के आपके सामने आ गया। और यहाँ देखिए ये जो कॉलम है नो योर पेंशन स्टेटस, आप यहाँ पर क्लिक करिए। आपने क्लिक किया दोस्तों, देखिए नेक्स्ट पेज आपके सामने ये खुल के आया। यहाँ पर आपका ये कॉलम है कमीशन ऑफिसर, यहाँ देखिए ये है पीबीओआर और ये डिफेंस सिविलियन। तो आप यहाँ पीबीओआर जेसीओआर के इसमें क्लिक करें दोस्तों। ये किया आपने क्लिक, तो देखिए दोस्तों ये पेज खुल के आया। अब आप यहाँ पर इस कॉलम में देखने वाली बात यह है दोस्तों, इस कॉलम में वही नाम डालना जो PPO में आपके पास जो ओरिजिनल PPO है उसमें जो स्पेलिंग लिखी है सेम वही डालना। इस कॉलम में देखिए दोस्तों बंदे का सर्विस नंबर डालना है और जब ये सर्विस नंबर डल जाएगा उसके बाद दोस्तों इस कॉलम में आपने ये जो यहाँ फिगर दिया हुआ है ये आपने भरना है। जब ये भर दोगे दोस्तों तो उसके बाद ये कॉलम देखिए गेट पेंशन डिटेल, आप इस पे क्लिक करना है। जब आप गेट पेंशन डिटेल पे जाएंगे तो ये कॉलम खुलकर आएगा। इस कॉलम में फर्स्ट में आपका नाम आएगा, सेकंड कॉलम में आपका सर्विस नंबर आर्मी नंबर आएगा और इस कॉलम में आपका डेट ऑफ डिस्चार्ज आएगी कि आपका कौन सी तारीख को डिस्चार्ज की डेट है आपकी। और यहाँ क्लेम स्टेटस आएगा यहाँ पर इस कॉलम में, और इस कॉलम में आपका PPO नंबर आएगा। अब देखिए दोस्तों ये दो कॉलम है, एक कॉलम है PPO की कॉपी, यहाँ से PPO कॉपी डाउनलोड करेंगे तो इस कॉलम में क्लिक करें, और PPO डिटेल्स चाहिए दोस्तों तो इस कॉलम में क्लिक करें। डिटेल्स देखना है या डाउनलोड करना है। अब देखिए यहाँ पर दोस्तों PPO डाउनलोड PPO कॉपी पर आप क्लिक करो तो ये आपकी PPO डाउनलोड हो गया। अब आप यहाँ पर ये मिलेगा कहाँ से, ये डाउनलोड हो गया, आपके डेस्कटॉप पर आ गया है। देखिए दोस्तों यहाँ पर आप के डेस्कटॉप से इसको क्लिक करें दोस्तों तो ये पूछ रहा है अब आपको कि आपको इसमें से किस ऑप्शन में उसको खोलना है, जैसे एडोबी रीडर, ओके करें दोस्तों।
अब देखिए दोस्तों, ये आपकी PPO की कॉपी खुल के आ गई। देखिए दोस्तों, यहाँ आपका PPO नंबर आता है, इसमें आपका पर्सनल नंबर होगा, इस कॉलम में आपका नाम होगा और यहाँ आपका डेट ऑफ बर्थ, ये डिटेल्स मिलेगी दोस्तों। यहाँ आपकी पे एंड पेमेंट में क्या थी इस कॉलम में ये मिलेगा, इसमें आपका ग्रेड पे मिलेगी, इस कॉलम कॉलम में आपकी एमएसपी, और इस कॉलम में देखिए दोस्तों सैंक्शन, जो आपकी पेंशन सैंक्शन हुई है वो इस कॉलम में, और इस कॉलम में आपकी रेजिडुअल पेंशन मिलेगी पर मंथ दोस्तों। देखिए दोस्तों, इस कॉलम में आपको रिटायरमेंट ग्रेजुएटी मिलेगी, ये ई सी एच एस कंट्रीब्यूशन का जो अमाउंट आपका कटा वो इसमें मिलेगा आपको। ये आपकी कैपिटलाइज्ड वैल्यू है इस कॉलम में दोस्तों। यहाँ पर आपके फैमिली पेंशनर वाइफ का नाम मिलेगा, ये उनका डेट ऑफ बर्थ मिलेगा यहाँ पर दोस्तों। ये आपकी इनहेंस्ड फैमिली पेंशन जो बनेगी ये है, और ये नॉर्मल फैमिली पेंशन का डिटेल यहाँ, ये आपका बैंक जहाँ से आपको पेंशन मिलती है उसका एड्रेस, और यहाँ आपका अकाउंट नंबर मिलेगा दोस्तों। उसके बाद देखिए दोस्तों, अगर आपका Aadhaar number, email ID, spouse Aadhaar, dependence detail है तो वो सब इसमें मिलेंगे, अगर नहीं है मोबाइल नंबर यहाँ, अगर नहीं है तो ये फील्ड ब्लैंक मिलेंगे। उसके बाद देखिए दोस्तों, यहाँ पर पेंशनर का नाम होगा। ये सब जो मैंने हाइड करके रखे हैं इसलिए कि मैं किसी की आईडी डिस्क्लोज ना हो। और इस कॉलम में देखिए दोस्तों, डिसेबिलिटी केसेस का परसेंटेज कितना एक्सेप्ट किया वो यहाँ लिखा हुआ मिलेगा, और वो मिलिट्री सर्विस से एग्रावेटेड है या नहीं उसका रिमार्क भी यहाँ होगा। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना PPO निकाल के उसका अध्ययन कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर मोस्ट इम्पोर्टेंट बात यह है कि जिन भाइयों का अभी तक अपडेट नहीं हुआ है, रिवाइज नहीं हुआ है, उनका नहीं मिलेगा, ब्लैंक मिलेगा, ये सारे फिगर जीरो जीरो मिलेंगे या उनका ओल्ड PPO शो करेगा। तो दोस्तों आपको थोड़ा पेशेंस, धैर्य रखने की ज़रूरत है। जिनका हो गया है उनका मिलेगा। अभी तक मेरे पास बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आए हैं कि हमारा मिल गया, लेकिन ज़्यादातर कमेंट्स ये हैं कि ना मिला है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह की जानकारी जानने के लिए आप हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।